नमस्कार मैं सुरेश कुमार सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें तो आज हम बात करेंगे एक लेटर की जो की निकला है गोर्मेंट आफ जमुएन कश्मीर मिशन डिरेक्टोरेट पोर्षन जे एंड के तो इसमें जो सब्जेक्ट है वो है रिलीज अफ फ़ंड्स अंडर C.S.S. स्कीम पोर्षन अभ्यान जेके 137 फार इंसेंटिव टू बहुस सारी जो आंगनवाडी वर्कर्स हैं और हेल्पर्स हैं वो पूछती रहती थी कि जो वो पोशन ट्रैकर पे डाटा अपलोड करती हैं पर्टिकुलरली जो जो हाइटन वेट है ग्रोथ मोनीटरिंग है आपको पता ही है कि 15 से पहले पहले अगर कोई आंगनवाडी व वो उपन करती है तो उसके लिए विज इंसेंटिव हैतो वह वाले जो इंसेंटिव है वो आ चुके हैं उसके लिए सो फट्स हैं जम्मू कशमीर में स्टेट मिशर्टबें कि अि इस मिषर्मीर से रिलीज हो चुके है और यह क्वोड से Financial year के Finds सरिलीज हुए हैं जै financial year 2023-2024 2023-2024 के जो funds है वो release हो चुके है कहने का मतलब है कि April 2023 से लेके March 2024 तक जितने भी incentive बनते थे जो की portion tracker के related है वो आंगनवड़ी workers और आंगनवड़ी helpers के आ चुके है funds release हो चुके है तो जे order number 271 MD of 2024 तो जे जो latter release हुआ है 11 July 2024 को release हुआ है तो sanction is hereby accorded to the release of funds amounting to Rs. 19.14,070,250 annually in favor of Child Development Project Officers for incentives to आंगनवड़ी workers, oblique आंगनवड़ी helpers as per portion tracker app, as per annexure C and strictly as per guidelines of the scheme तो इसमें जो total जो funds release हुए है incentives के, जो portion tracker के incentives हैं तो जे जो funds release हुए हैं, जे जो total है, जे है 19 क्रोड, 2014,008,70,250 जो हैं, जे सीडीyes हुए हैं, जे जो fundus release हुए हैं, जे CDPOs के disposal पर रखेंगे हैं, जो zero balance account होता है CDPOs का, और वहां से जो funds हैं, जे अंगनवड़ी workers के account में, जہेंगे, अब आपके माइंड में आ होगा कि जो एक आंगनवाडी वर्कर को कितरे incentive मिलते हैं, तो हमने एक बार पहले भी बात की थी, कि अगर आंगनवाडी worker जहां पर बताया गया है, कि अगर आगनवाडी worker पंदरा तरीक से पहले-पहले height wait कर देती हैं और जितने भी home visits हैं वो कर देती है तो वो eligible हो जाती है incentive के लिए और एक महिने के जो incentive है potion tracker का data maintain करने के लिए वो 500 रुपया बरकर को मिलता है और 200 रुपया आंगनवाडी helper को मिलता है आंगनवाडी helper को किसका मिलता है जो आंगनवाडी helper जो आंगनवाडी center को open करेगी उसका आंगनवड़ी helper को incentive 500 रुपया मिलेगा कहने का मतलब कि अगर 12 महिने अगर हम financial year 2023-24 की बात करें तो total 12 महिने हैं तो 12 तो आंगनवड़ी worker को कितने मिलेंगे 12 को 500 से multiply करें तो वो 6,000 रुपया बनता है तो आंगनवड़ी worker को जो है वो 6,000 रुपया मिलेगा और जो आंगनवड़ी helper है अगर हम 200 से multiply करें तो वो 3,000 रुपया बनता है कहने का मतलब कि एक आंगनवड़ी worker को total जो financial year है 2023-24 आंगनवड़ी worker को 6,000 रुपया और आंगनवड़ी helper को 3,000 रुपय मिलेंगे लेकिन जहां पे एक condition है और वो condition J है कि अगर आपने आंगनवड़ी worker ने potion tracker को maintain किया होगा जिन्होंने 15 से पहले-पहले height weight नहीं किया होगा home visit नहीं किये होगे कब उन मन्त का जिन मन्त का जो incentive है वो आया हुआ है किन मन्त का आया हुआ है जो की April 2023 से लेके March 2024 तग अगर किसी आंगनवड़ी worker ने जो potion tracker maintain नहीं किया होगा तो वो जो incentive है उसके नहीं आये हैं इसलिए आप देखेंगे कि जहां पे जितनी आंगनवड़ी workers हैं उनके मुताविक incentive कम आये हुए हैं वो कम इसलिए हैं जिनके नहीं आंगनवड़ी center को open नहीं किया था 21 दिन से कम जो आंगनवड़ी center थे वो open रहे थे तो इसलिए उनी आंगनवड़ी workers को जे incentive मिलेंगे जिनू ने 15 से पहले height weight कर दिया home visit कर दिया और आंगनवड़ी center minimum 21 days open किया होगा तो आपको अभी समझ आ ही गई होगी इसलिए सासात्मे में जे भी कहूँगा कि आगे के लिए आपने दियार रखना है कि जो अपना portion tracker है वो आपने maintain रखना है देखो एक अगर आप portion tracker maintain रखते हैं तो एक बात तो जे है कि आप आपने के लिए ठीक रहेगा दूसरा जे हमारी job responsibility है दूसरी बात जे है कि अगर आप maintain रखते हैं और timely maintain portion tracker करते हैं तो इसके लिए incentive भी मिलते हैं जो कि हमारे जमू कश्मीर में आंगनवाडी workers और आंगनवाडी helpers के लिए आचुके हैं अगर आपको इसमें कुछ confusion बगारा होगा तो आप concern जो आपके जो clerk होंगे dealing assistant होंगे जहां concern जो supervisors हैं जो CDPOs हैं उनसे आप बात कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही था धन्यबाद